Hello नमस्कार, welcome आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। कैसे हो आप सभी? अच्छे होंगे साथियों। आज आपके लिए एक बहुत ही शानदार सी रिक्रूटमेंट आई है दोस्तों, बहुत ही शानदार। यहाँ पर Rajasthan state pollution control board Rajasthan के अंदर यहाँ पर वेरियस पोस्ट के लिए यानी कि अलग-अलग पोस्टों के लिए आपके लिए यहाँ पर वैकेंसी आई है। जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, information regarding vacancy in Rajasthan state pollution control board for which recruitment process is likely to be started shortly. यानी कि आपके लिए जो यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो इस तरीके से चार कैटेगरीज के अंदर डिवाइड हो रखी है, जिसके अंदर आपका लो ऑफिसर सेकंड का यानी कि एल ओ सेकंड की यहाँ पर जो दो पोस्ट है, इसके अंदर जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर की जे एस ओ की आपको बावन पोस्ट मिलेगी, जूनियर एनवायरमेंटल इंजीनियर जे ई ई की आपकी यहाँ पर फिफ्टी थ्री यानी कि तिरपन, जूनियर असिस्टेंट की जे की आपको यहाँ पर पैंतालीस वैकेंसी है। यानी कि ये जो है दोस्तों, जो भी आपकी इसके अंदर वैकेंसी वो सारी की सारी जो है ऑफिसर ग्रेड की है, अच्छी वैकेंसी है। क्या क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, क्या क्या चीजें आपको करनी है इसके अंदर और इस वैकेंसी जो वैकेंसी कब आपके आने वाली है, सब कुछ इस सेशन में अपन डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप पर मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी जो होना चाहिए लो ऑफिसर सेकंड के लिए must be a law graduate from a university established by law in India, यानी कि भारत की कोई सी भी ऐसी कॉलेज हो, आपका कोई सी यूनिवर्सिटी हो जिससे आपके पास लॉ के अंदर आप ग्रेजुएट हो, इसके अंदर आप लॉ ऑफिसर बन सकते हो। इसके बाद junior scientific officer, junior scientific officer में फर्स्ट क्लास एमएससी या MS in any branch of chemistry, soil science, environmental science, microbiology after BSc, BS, BSc, BS in any discipline, यानी कि ये जो है इसके लिए आप जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर के लिए तैयार हो सकते हो। इसके बाद जूनियर एनवायरमेंटल इंजीनियर, इसके लिए आप MTech, ME degree in environmental engineering after BE, BTech, BE degree जो होती है उसके वो अगर आपने कर रखी है, ये जितने भी कोर्स अगर आपने कर रखे हैं तो आप जूनियर एनवायरमेंटल इंजीनियर के आप पोस्ट पे आप भर सकते हो। इसके बाद इसी तरीके से अगर अपन बात करें दोस्तों तो यहाँ पर देखिएगा जूनियर असिस्टेंट, इसके अंदर आपको senior secondary from recognisation board, यानी कि आप बारहवीं पास होना चाहिए, ओ लेवल या हाई लेवल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। ये कंप्यूटर के कोर्स है, ये आपके पास होना चाहिए भाई, ठीक है। इसके बाद अगर अपन बात करें सेकंड नंबर, यहाँ पर सर्टिफिकेट होना चाहिए course computer concept by N I E L I T New Delhi से, या फिर आपके पास कोपा का कंप्यूटर कोर्स होना चाहिए, या फिर यहाँ पर degree diploma certificate computer science या पर computer application from university established by law in India, यानी कि ये सारे के सारे आपके पास अगर डिग्री है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। सिलेबस क्या रहेगा, सिलेबस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर देखिएगा सिलेबस लो ऑफिसर के लिए, लो ऑफिसर की अगर अपन बात करें तो लो ऑफिसर के लिए आपको यहाँ पर पार्ट वन, जैसे यहाँ पर एनवायरमेंटल, यहाँ पर इस तरीके से आपका जो भी आपका एनवायरमेंटल के अंदर आपने जो ग्रेजुएशन में किया है वो सारी चीजें आपका ग्रेजुएशन वाली आएगी इसके अंदर।
फिर इसके बाद में राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट जो आपका 2005 का है वो आपको पढ़ना है, रूल ऑफ जस्टिफाई, इस तरीके से पूरा का पूरा जो आपका ये रहेगा इसके अंदर सेगमेंट। इसके बाद में अलग-अलग यहाँ पर सिलेबस है अलग-अलग पोस्ट के लिए। देखो भाई बी पार्ट के अंदर यहाँ पर जनरल नॉलेज होगा आपका, जिसके अंदर आपको मैथमेटिक्स, रीजनिंग, करंट अफेयर और राजस्थान के अंदर ज्योग्राफी, हिस्ट्री, कल्चर वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर। इसके बाद में यहाँ पर जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर के लिए पार्ट ए में जैसे एनवायरमेंटल जनरल नॉलेज, यानी कि जनरल नॉलेज आपका इसका एक, एक पेपर होगा जिसके अंदर, और इसके बाद में ये पूरा का पूरा सिलेबस है आपका, ठीक है। सिलेबस के ऊपर पूरा डिस्कस अपन करेंगे, लेकिन अपन एक अगले वीडियो में करेंगे भाई, ठीक है। इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ, जैसे यहाँ पर air and noise pollution, sources of air pollution, properties of all air pollution, इस तरीके से ये पूरा का पूरा आपका सिलेबस है, ठीक है। अगर आपने इसके रिगार्डिंग ये कोर्स कर रखे हैं तो आपको पूरा इसमें समझ में आ जाएगा भाई, ठीक है। अब देखो भाई यहाँ पर आपका जूनियर एनवायरमेंटल इंजीनियर, इसके लिए भी आपको अलग से सिलेबस दे रखा है, तो आपका पेपर भी इसी के अकॉर्डिंग आएगा, ठीक है। इसके बाद अगर अपन बात करते हैं, आगे चलते हैं, देखो ये पूरा का पूरा इसका सिलेबस है, ठीक है। इसका पूरा का पूरा Rajasthan GK, culture, history, current affair सब कुछ इसके अंदर आने वाला है बी पार्ट में। रिटन एग्जाम होगा जूनियर असिस्टेंट का, इसके अंदर पार्ट ए में ये आएगा, जैसे यहाँ पर एनवायरमेंटल जनरल नॉलेज आएगा, ठीक है। इसके बाद में हिंदी इंग्लिश आएगी आपकी, हिंदी इंग्लिश का भी आप बारहवीं पास, बारहवीं लेवल का हिंदी इंग्लिश आएगा इसके अंदर। Basic fundamental computer, window operating system, word processing, separate sheet, ये सारी सारी प्रेजेंटेशन, जैसे हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर, ये आपका कंप्यूटर का है जिसके अंदर बेसिक डाटाबेस मैनेजमेंट, डीबीएमएस वगैरह, और ना ये सारे के सारे इसके अंदर आएगा भाई, ठीक है। इसके बाद बी पार्ट जो है वैसे ही रहेगा अपना, जैसे जनरल नॉलेज का, जीके का, जिसके अंदर आपको यहाँ पर राजस्थान जीके, हिस्ट्री है ना, ज्योग्राफी, कल्चर वगैरह ये इसके अंदर पूछा जाएगा। मैथमेटिक्स हो गया, रीजनिंग हो गया, करंट अफेयर हो गया, और यहाँ पर टाइप टेस्ट भी होगा जिसके अंदर हिंदी इंग्लिश दोनों आपका टाइप टेस्ट होगा इसके अंदर, ठीक है भाई। अब देखो यहाँ पर ये जो एग्जाम डेट है इसके ऊपर ध्यान से सुनना, ये जो एग्जाम डेट है ये एग्जाम डेट नवंबर 15 नवंबर से 31 नवंबर यहाँ पर ये एग्जाम डेट भी इन्होंने दी है दो, ये जो है ठीक है, एग्जाम डेट भी यहाँ पर दी है। और ये वैकेंसी बिल्कुल जल्द ही आपके पास आने वाली है, तो आप इसकी तैयारी कर सकते हो। और अभी अगर ये कोर्स आपने कर रखा है तो आप इस पर, क्योंकि सारे के सारी पोस्टें जो है बिल्कुल ऑफिसर ग्रेड की, आप बिल्कुल शानदार तरीके से यहाँ पर आप बन सकते हो, ठीक है दोस्तों। इसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन होगी, जैसे ही ऑनलाइन फॉर्म होंगे, मैं हम आपको बिल्कुल सूचित करेंगे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के साथ।